अब पेरा बदाना लिया कि तरव कुल गया जब एक्स भाय बन गया तो जणाब क्या बन गया है जशित के यह ऑगे है अब उस तरफ से लिजाएगी में x लिखावा है वहाँ वहाँ एक्वेशन में क्या आजाएगा आया जाएगा जो जो पॉइंट x,y था अब उसकों तब्दील कर देंगे आप कर देंगे y,x कर देंगे जो फोकस का पॉइंट हमारा a,0 था अब क्या हो जाएगा जो a,2a था एंड पॉइंट लेटा सक्तम वो 2a,a हो जाएगा जो a,-2a था वो क्या हो जाएगा जो equation y square is equal to 4a x थी और क्या हो जाएगी x square is equal to 4a y हो जाएगी तो directrice की equation x equals to minus a थी अब क्या हो जाएगी y equals to minus 0 जनाब एक्स शुप्टिब्स द्रिफ क्या बन जाएगा x y बन जाएगा और y एक्स बन जाएगा जनाब ये खुशूरत सा पैरा बला मुझूद है 0,0 अब हम क्या करा रहे है इसको translate करा रहे है translate का मतब क्या करा रहे है move पर आ रहे है जनाब पैराबॉला को हमने translate करा दिया from 0,0 to any other point other than 0,0 0,0 के इरावा जो भी point था उसको हमने क्या assume कर लिया h,t assume कर लिया तो 0,0 से उठा गर हम पैराबॉला को कहां पर लेगा है h,t पर तो जनाब अगर यहां पर हम point की शकल में देखे हैं पर point की शकल में क्या हुआ points की अगरवाद करें तो जनाब 0,0 जो है तो कहां चला गया जनाब x,k पर चला गया तो mathematically मैं यह भी कह सकता हूँ कि यह 0 में h प्लस हो गया और 0 में k प्लस हो गया तो जनाब 0,0 में x प्लस हो गया और k प्लस हो गया तो जो जो point x,y था अब क्या हो जाएगा x में h प्लस हो जाएगा और y में k प्लस हो जाएगा जनाब पास समझ में आ लिए जिरो,0 से x,y जब हो गया तो 0 में h एड हो गया 0 में k एड हो गया अगर जनरल ही भाहर करें तो x कॉदिट में kौन हो गया h हो गया और y कॉदिट में kya हो गया k हो गया एक्जेंपल के तॉर पे focus point क्या था? a,0 a में क्या होगा? h होगा? और 0 में क्या add होगा ? हाँ एंड points of letter Z क्या थे ? a, plus minus 2 जनाब a में क्या चीज़ add होगी ? जनाब a में add होगा x और जो plus minus 2 है था उसमें क्या add हो जाएगा ? k add हो जाएगा जितने भी x coordinate थे उनमें h add हो जाएगा और जितने भी y coordinate क्या add हो जाएगा ? k add हो जाएगा equation की बात करते x axis की equation क्या होगी ? y is equal to 0 यह किसकी equation ? y axis क्या होती है ? यह point क्या है ? h, k तो इसकी equation क्या होगी ? y equals to k यह h, k जनाब इसकी equation क्या होगी ? x equals to h अगर मैं इसको इधर रहा हूं तो y-k is equal to 0 हो जाए और यह क्या हो जागा जनाब x-x is equal to 0 तो पैटर्न देखने के लिए हमने देखा कि जनाब 0-0 से match कर रहा है और y-k से match कर रहा है y-k से match कर रहा है तो equations की अगर हम बात करें तो जनाब y कहाँ चला गया y-k पर चला जाए तो अगर हम equations की बात करें तो 0 को दिनाब 0 पर match कर रहा है और x का match कर रहा है x-h तो जो जो equation में x था वो कहाँ चला जाएगा x-h तो अगर example देखें equation क्या दी जानाब हमारी y-square is equal to 4x तो बिटा y में से क्या- हो रहा है k- हो रहा है जबके x में से क्या- हो रहा है h- हो रहा है बिलकुल ऐसे equation ग्या दी directives की x equals to minus तो जनाब आप देख सकते हैं कि जितनी भी equation है उनमे से x क्या- हो जाएगा h- हो जाएगा equation क्या बनेगी जनाब x-x is equals to minus तो जनाब आपने क्या कर दिया vertex की shifting कर दी from 00 to h- तो बस दो बाते दिहान में रखेगी कि जब vertex 00 के वजाए h-k पे होगा h-k क्या है any point other than 00 तो जनाब point के अंदर जो भी x-coordinate है उसमे h-plus हो जाएगा point के अंदर जो भी y-coordinate है उसमें k-plus हो जाएगा जो भी equation है x वाली equation में से h- हो जाएगा और y वाली equation में से k- हो जाएगा